Hello, good evening to all of you. आप सभी का स्वागत है ram ias में। मेरा नाम devi singh है। हम घटना चक्र जो है समसामयिकी UPPSC 2021 के लिए आज का ये दूसरा लेक्चर है और हम कोशिश करेंगे कि लेक्चर ज़्यादा से ज़्यादा आवर्स के हों, अर्थात यानी अगर डेढ़ घंटा या दो घंटा के भी हों तो चल जाएगा। क्यों ज़्यादा थोड़ा सा हमें जल्दी पढ़ना है, क्योंकि रिवीजन भी तो हमें जो ट्रेडिशनल सब्जेक्ट है उसका करना है। जैसे कि मैंने पॉलिटिक आपको रिवीजन अप्रॉक्सीमेटली थ्री आवर्स में करवा दिया है, इसी तरह मैं सारे सब्जेक्ट का रिवीजन करवा दूंगा, उसको लेकर भी बहुत परेशान नहीं होना है। तो चलो पहले हम इसे सात आठ घंटे में कोशिश करते हैं कि जो ये घटना चक्र है इसे यानी जो current affairs है पूरा कर लेते हैं। ओके, चलो देखो भैया, एकीकृत बहुउद्देशीय अवसंरचना विकास निगम, एक ये इश्यू आता है। अब ये मुद्दा जो कि 22 जुलाई 2021 को केंद्रीय मंत्रालय ने लद्दाख में एक एकीकृत बहुउद्देशीय अवसंरचना विकास निगम यानी integrated multipurpose infra infrastructure development corporation, तो इसकी स्थापना को भी मंजूरी प्रदान करी है। कल का आपको लेक्चर याद होगा, लास्ट में हम जो है लद्दाख में एक यूनिवर्सिटी की स्थापना किए थे, किए थे या नहीं किए थे, उसी के आगे ये कड़ी है। तो भाई यह लद्दाख में अवसंरचना विकास के लिए मुख्य निर्माण एजेंसी जो कि मेन कंस्ट्रक्शन एजेंसी होगी और यही जाके वहां यूनिवर्सिटी का निर्माण करेगी। इस निगम की जो अधिकृत जो पूंजी है, अथोराइज्ड शेयर कैपिटल है, वो 25 करोड़ रुपए और जो आवर्ती व्यय है यानी जो रिकरिंग एक्सपेंडिचर है लगभग 2.42 करोड़ रुपया प्रति <coughs> प्रतिवर्ष होगा। यह निगम लद्दाख में पर्यटन और परिवहन उद्योग के विकास के लिए आधारभूत ढांचे का निर्माण करने के लिए साथ-साथ स्थानीय उत्पादों और हस्तशिल्प उद्योगों को प्रोत्साहन देने के लिए विपणन सुविधाओं और विकास और विस्तार करने में इंपॉर्टेंट भूमिका निभाती है। और इस निगम की जो स्थापना से लद्दाख का एकीकृत यूनिफाइड समावेशी डेवलपमेंट है वो सुनिश्चित हो सकेगा। तो ये कल की कड़ी में इतना ऐड कर लेना है, राइट। आज का जो फ्रेश इशू है, वेरी फ्रेश इशू जो है उमलिंग, ध्यान से सुनना, उमलिंग ला दर्रा। तो ये क्या है एक्चुअल में उमलिंग ला दर्रा और विश्व की सबसे ऊंची जो मोटर योग्य सड़क, तो इसके बारे में हम क्या करते हैं, डिस्कस कर लेते हैं।
देखो भैया, अभी तक विश्व की सबसे ऊंची जो मोटर योग्य सड़क का विश्व का रिकॉर्ड जो है बोलीविया की एक सड़क के नाम पर दर्ज था। कहाँ की? तो पहले तो यहीं से बन सकता है, बोलीविया के नाम पे दर्ज था। लेकिन अब बोलीविया में ज्वालामुखी जो है उतुरुंग, ध्यान से सुनना, ये ज्वाला, ज्वालामुखी है वहां, तो इससे होकर जाने वाली जो है 18,953 फीट की ऊंचाई पर स्थित मोटर योग्य सड़क का निर्माण किया गया है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि 4 अगस्त 2021 को जारी एक प्रेस, जो विज्ञप्ति के द्वारा, प्रेस रिपोर्ट के द्वारा, यानी इसके अनुसार सीमा सड़क संगठन BRO, BRO is stand for border road organisation, तो इसने पूर्वी लद्दाख में जो कि उमलिंग ला दर्रे पर, उमलिंग ला दर्रा, तो इस पर मोटर वाहन संचालन योग्य सड़क का निर्माण करके विश्व में एक नया कीर्तिमान स्थापित किया है। इसका जो ऊंचाई है 19,300 फीट, कितना भाई? 19,300 फीट। लास्ट वाला जो है बोलीविया वाला देखो, ये 18,953 फीट। तो अब आ, जो सबसे ऊंची सड़क में कौन है, मतलब हमारी जो कि कहा लद्दाख में उमलिंग ला दर्रा, ठीक है। अब भाई इसकी बात करें तो 19,300 फीट की ऊंचाई पर स्थित ये विश्व की सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़क है, यानी हाईएस्ट मोटरेबल रोड है। इस सड़क का जो निर्माण है, निर्माण कार्य 2017 से प्रारंभ हुआ था और इस सड़क का निर्माण जो है हिमांक प्रोजेक्ट, अगेन याद रखिएगा इसका भी नाम पूछा जा सकता है, तो हिमांक प्रोजेक्ट के अंतर्गत किया गया। यह जो सड़क है वो 52 किलोमीटर लंबी डमरीकृत जो है रोड है, डंबर पड़ा हुआ है। यही उमलिंग ला टॉप से होकर के गुजरने वाली यह सड़क लद्दाख के जो है सिचुमले और देमचोक गांव को आपस में ये क्या करती है, जोड़ती है, ठीक है। इसके साथ साथ यह सड़क माउंट एवरेस्ट के आधार शिविरों जो शिविर हैं उनसे भी ऊंचे स्थान पर निर्मित करी गई है। ध्यान रखना, जो आधार शिविर हैं किसके, माउंट एवरेस्ट के जो आधार शिविर है उससे भी ऊंचे पर है ये। अब मैं ये बता दूं, माउंट एवरेस्ट का जो नेपाल स्थित दक्षिणी आधार शिविर वो साउथ बेस कैंप जो है 17,598 फीट की ऊंचाई पर है, जबकि वहीं तिब्बत स्थित उत्तरी आधार शिविर जो है 16,900 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। वही 17,700 फीट की ऊंचाई पर स्थित जो सियाचिन ग्लेशियर से भी अधिक ऊंचाई पर यह सड़क है। ओके, तो आपने ये भी देख लिया कि भाई जो आ, हमारा हिमालय है, हिमालय का जो आधार है उसकी यानी जो आ, बेस कैंप है उसके बेस कैंप से ज्यादा ऊंची पर यह सड़क बनाई गई है।
अगला है प्रोजेक्ट हिमांक। भाई लद्दाख में सड़क और संरचना के विकास के लिए अगस्त 1985 में, कब? अगस्त 1985 में प्रोजेक्ट हिमांक को सीमा सड़क संगठन बीआरओ के द्वारा लॉन्च किया गया था। तो जो आ, किसने लॉन्च किया? बीआरओ ने, बीआरओ ने ही लॉन्च किया। अब इस प्रोजेक्ट को द माउंटेन टेमर्स क्या है के नाम से भी जाना जाता है, द माउंटेन टेमर्स के नाम से भी जाना जाता है। हिमांक परियोजना के अंतर्गत बीआरओ वास्तविक नियंत्रण रेखा जो एलएसी है, एक्चुअल जो ये कंट्रोल लाइन है यानी एलएसी, इसके साथ नियंत्रण, इसके साथ लद्दाख में सड़कों और संबंधित बुनियादी जो ढांचे के निर्माण और रख रखाव के लिए रिस्पॉन्सिबल है। एक एलओसी और एक एलएसी, दोनों में डिफरेंस है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये एलएसी है, वो एलओसी दूसरा है। इसमें से जो खारदुंगला, तंगलोंगला और चांगलांग जो दर्रे हैं, विश्व की कुछ अत्यधिक ऊंची जो मोटर सड़कें इसमें से शामिल हैं। अब गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के अनुसार जो है फेयर फैंग, फेयर बैंक्स अलास्का अमेरिका के सैंटियागो चिली तक, फिर यहाँ से पूर्व की ओर जो है ब्यूनस आयर्स अर्जेंटीना तक और ब्राजीलिया यानी ब्राजील में <clears throat> समाप्त होने वाली जो पैन अमेरिकन हाईवे है, तो विश्व की सबसे लंबी मोटर योग्य सड़क है, ठीक है। कौन? पैन अमेरिकन हाईवे, ओके, जिसकी जो लंबाई है ये 24,140 किलोमीटर है। ये लंबी है, ध्यान रखना। मैंने उसे ऊंचाई पे बात करी है, तो ये मत कि मैं इसमें से ये जो लंबाई जो मैंने सड़क बताई है आपको पैन अमेरिकन हाईवे, ये सबसे ज्यादा लंबी है, सबसे लंबी मोटर योग। और जो हमारी ये है आ, यहाँ पे देखो <laughs> ये जो उमलिंग ला दर्रा जो है, तो ये यहाँ पर जो बनी हमारी सबसे ऊंची सड़क है, और ये जो है पैन अमेरिकन हाईवे सबसे लंबी सड़क है, जिसका लंबाई कितना 24,140 किलोमीटर है। लद्दाख का रा, जो राज्य पशु और राज्य पक्षी के बारे में थोड़ा सा देखो, 31 अगस्त 2021 को जारी एक प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख द्वारा हिम तेंदुआ स्नो लेपर्ड, ठीक है, जो हिम तेंदुआ यहाँ का राज्य पशु है, जबकि काली गर्दन वाले सारस जो कि ब्लैक नेक्ड जो है क्रेन यहाँ का राजकीय पक्षी है, राज्य पक्षी है, ठीक है। अब यहाँ मैं ये बता दूं, तत्कालीन जम्मू कश्मीर राज्य का जो है राज्य पशु कश्मीरी हिरन है, हंगुल, और यहाँ का क्या है हिम तेंदुआ लद्दाख का स्नो लेपर्ड।
कश्मीर का कश्मीरी हिरन या हंगुल, ठीक है, कश्मीर जो स्टैग और हंगुल। जबकि जो यहाँ का राजकीय जो पक्षी है वही काली गर्दन वाला सारस, ओके। यहाँ पे राजकीय पक्षी क्रेन है और यहाँ पे सारस है, ओके। आ, मतलब वही आ, जो कि यहाँ लद्दाख में है वही यहाँ पर भी है, जम्मू कश्मीर में भी है, ठीक है। तो काली गर्दन वाला जो सारस यहाँ पर भी है और यहाँ पे काली गर्दन वाला जो सारस है नहीं ब्लैक नेक्ड क्रेन। अब जैसे हिम तेंदुआ का जो वैज्ञानिक नाम है पैंथेरा उंसिया, ओके। जबकि जो काली गर्दन वाले जो सारस का वैज्ञानिक नाम है ग्रस निग्रे निग्रोकोलिस, ओके। अब मैं आई सी आई यू सी एन जो है तो ये संकटग्रस्त प्रजातियों की एक रेड लिस्ट में हिम तेंदुओं को सुबेग यानी वल्नरेबल की श्रेणी में क्लासिफाई किया गया है, वल्नरेबल की श्रेणी में। हिम तेंदुआ और उसके आवास को संरक्षित करने के उद्देश्य से भारत सरकार ने 2009 में प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड, ध्यान से सुनना, तो यही पूछा जा सकता है भाई प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड किससे संबंधित है, जो हिम तेंदुआ को बचाने के लिए प्रोजेक्ट स्नो स्नो लेपर्ड आया। अब ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर को विश्व जो हिम तेंदुआ दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड स्नो लेपर्ड डे मनाया जाता है। आईसीएन जो है, आई यूसीएन की जो रेड लिस्ट में काली गर्दन वाली जो सारस है ये ये नियर थ्रेटेंड है, ये संकटा यानी संकटासन है, नियर थ्रेटेंड है, इसकी श्रेणी में से क्लासिफाई किया गया है। और जो काली गर्दन वाली जो सारस है लद्दाख में चांगथांग क्षेत्र में पाई जाती है। कहाँ भाई? चांगथांग क्षेत्र पे। अब ई रूपी एक नया डिजिटल भुगतान साधन, इसे जरा समझने का प्रयास करिए। 2 अगस्त 2021 को, कब? 2 अगस्त 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अर्थात वर्चुअली इसके माध्यम से विशेष डिजिटल डिजिटल भुगतान साधन यानी ई रूपी, ध्यान से सुनना, ई रूपी ये क्या है? ये एक विशेष डिजिटल भुगतान साधन है। कब लॉन्च किया गया? सेकेंड अगस्त 2021 वर्चुअली वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से। तो यह व्यक्ति विशिष्ट और जो व्यक्ति विशिष्ट और उद्देश्य विशिष्ट एक डिजिटल भुगतान समाधान यानी a person and purpose specific digital payment solution है। यह डिजिटल भुगतान के लिए एक नगद रहित यानी कैशलेस और संपर्क रहित कॉन्टैक्टलेस साधन है। तो ये कैशलेस भी और कॉन्टैक्टलेस। अब देश में नगद रहित लेन देनों को बढ़ावा देने के लिए इसके उद्देश्य से जो एक बाउचर आधारित भुगतान प्रणाली यानी जो ई रूपी है, ये बाउचर आधारित भुगतान प्रणाली का विकास जो कि NPCI national payment corporation of India के द्वारा किया गया है। ई रूपी के विकास में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो वित्तीय सेवाएं विभाग जैसे केंद्रीय वित्त मंत्रालय, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय और राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण की भी जो इसमें से प्रमुख भूमिका रही है। ई रूपी लेन देनों के लिए एनपीसीआई ने 14 बैंकों के साथ जो है साझेदारी भी की है, जिनका विवरण है इस प्रकार, जैसे मैं बता देता हूं कि सहयोगी बैंक में से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया अर्थात एसबीआई, एचडीएफसी बैंक है, एक्सिस बैंक है, पंजाब नेशनल बैंक है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, बैंक ऑफ कैनरा है और इंडियन जो है इंस्ट इंड बैंक है, इसके साथ आईसीआईसीआई बैंक है, इंडियन बैंक है, कोटक महिंद्रा बैंक है, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया है, यूको बैंक है, इंडियन ओवरसीज बैंक है और बैंक ऑफ महाराष्ट्र है। ई रूपी में ये सभी बैंक साझेदार है। मूलतः ई रूपी एक डिजिटल वाउचर है। ये क्या है भाई? एक डिजिटल वाउचर है जो कि लाभार्थी या उपयोगकर्ता उसके फोन पर एसएमएस या क्यूआर कोड के माध्यम से प्राप्त होता है। यह एक पूर्व भुगतान यानी प्रीपेड वाउचर होता है। प्रीपेड वाउचर, ऐसा नहीं पोस्टपेड नहीं, प्रीपेड। डिजिटल क्यूआर जो है या जो कोड है एमएस, जो एसएमएस के तौर पे प्राप्त ई वाउचर के माध्यम से किसी भी सेवा प्रदाता को भुगतान किया जा सकता है। तो ध्यान रखना, ई वाउचर के माध्यम से यह भुगतान साधन उपयोगकर्ता को कार्ड, डिजिटल भुगतान ऐप या इंटरनेट बैंकिंग के बिना ही सेवा प्रदान को भुगतान करने में सक्षम बनाएगा। ये जो भुगतान साधन है आ, मतलब ये उपयोगकर्ता को कार्ड या डिजिटल भुगतान ऐप, कोई ऐप या फिर बिना इंटरनेट के, इंटरनेट बैंकिंग के बिना ये सर्विसेज प्रदान करता है। ई रूपी के प्रयोग हेतु किसी लाभार्थी का बैंक में खाता होना अनिवार्य नहीं है। ई रूपी के प्रयोग के लिए कोई भी जरूरी नहीं है कि आपका बैंक में खाता हो। यह एक ऐसी विशेषता है जो कि इसे एक अन्य डिजिटल भुगतान माध्यमों से अलग करती है। ठीक है, तो ये भी ध्यान रखना, इसमें से अकाउंट का होना जरूरी नहीं है। ई रूपी कल्याणकारी सेवाओं की आपूर्ति सुनिश्चित करने की दिशा में एक क्रांतिकारी पहल के तौर पे माना जाता है, जो वेलफेयर स्कीम है। जैसे कि देखो, हम वित्तीय समावेशन को पूरा करने के लिए जो कि प्रधानमंत्री जनधन योजना अगस्त 2014 में तो शुरुआत किया, एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव था, लेकिन जरूरी तो नहीं है ना कि सभी के पास अकाउंट हो ही गए हों। तो भाई जो ई रूपी के माध्यम से जो बेनिफिशरीज है, तो खासकर जैसे कि मान लो जो हैंड टू माउथ है, तो उनके लिए वेलफेयर स्कीम्स के लिए, वेलफेयर सर्विसेज के लिए ये आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए एक बहुत बेहतरीन कदम है। ई रूपी जो है प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण यानी डीबीटी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर प्रणाली को सुदृढ़ करने और उसको अधिक ट्रांसपेरेंट बनाने में इंपॉर्टेंट भूमिका अदा करता है। इसके द्वारा एक आसान यानी दो चरणों वाली प्रक्रिया के माध्यम से संपर्क रहित कॉन्टैक्टलेस भुगतान सुनिश्चित होगा, जिसमें व्यक्तिगत जानकारी भी साझा करने की कोई जरूरत नहीं होती है। ई रूपी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इसके कुछ चीज नहीं भूलिएगा। इंपॉर्टेंट क्या है, पहले कॉन्टैक्टलेस, ठीक है, ये जो डिजिटल साधन है। दूसरा इसमें से ये क्यू मतलब ये जो है ये डिजिटल क्यूआर या एसएमएस के तौर पे एक ई वाउचर के माध्यम से सेवा प्रदाता को भुगतान किया जाएगा। ये डीबीटी को डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर को मजबूत करेगा और 14 साझीदार इसमें बैंक है, यानी एनपीसीआई ने इसे लॉन्च किया है, ये ध्यान रखना, National Payment Corporation of India. Okay, ऐसे उप, जो उपयोगकर्ता हैं जिनके पास स्मार्टफोन नहीं है वे भी ई रूपी का प्रयोग कर सकेंगे, तो जरूरी नहीं स्मार्टफोन का यहाँ होना, और इसमें से बैंक अकाउंट का होना भी जरूरी नहीं है। इंटरनेट कनेक्शन रहित स्थानों पर भी इसका प्रयोग संभव हो सकेगा जहां इंटरनेट नहीं है। ई रूपी भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा प्रस्तावित भविष्य की डिजिटल मुद्रा, यानी जो सीबीडीसी है, जो सीबीडीसी भविष्य में प्रस्तावित सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी, इससे डिफरेंट है, ये ध्यान रखना, ठीक है। जो डिजिटल करेंसी से डिफरेंस है, सीबीडीसी भविष्य में जारी की जाने वाली एक डिजिटल मुद्रा है, जबकि जो ई रूपी है ये भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम एनपीसीआई के द्वारा एक डिजिटल वाउचर है। तो डिजिटल मुद्रा और डिजिटल वाउचर में डिफरेंट है। आपको स्टेट सिविल सर्विस कहीं कभी, चाहे वो कोई भी स्टेट सिविल सर्विस हो, वो यहीं पे चकमा देगा कि अच्छा, तो चकमा क्या देगा कि पहली बात तो ये कि भाई ये डिजिटल करेंसी है, तो नहीं भैया ये डिजिटल वाउचर है, ये डिजिटल वाउचर है ना कि डिजिटल करेंसी है। ओके, तो ये आपने देखा। एक दूसरा इंपॉर्टेंट इशू है सहकारिता मंत्रालय का गठन। अब देखो, भारत में सहकारिता का कार्य विभिन्न नियमों और विनियमों के माध्यम से होता है। इसमें अब एक पृथक मंत्रालय के माध्यम से संचालित किया जाएगा, एक अलग मंत्रालय के माध्यम से संचालित किया जाएगा। वर्ष 2021-22 की बजट घोषणा में वित्त मंत्री ने सहकारिता को बढ़ावा देने की बात कही थी। और बताइए कि सहकारिता फंडामेंटल राइट्स के अंतर्गत कब और कौन से फंडामेंटल राइट्स में ऐड किया गया था। तो सहकारिता को बढ़ावा देने की बात कही थी कब, 2021-22 की बजट घोषणा में वित्त मंत्री जी ने। वहीं कृषि और कल्याण, जो किसान कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत जो कृषि सहकारिता और किसान कल्याण विभाग कार्य करता है, किसके अंतर्गत, किसान कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत, कृषि और किसान कल्याण। तो जो अब कृषि और किसान कल्याण विभाग में यह परिवर्तित हो गया है और सहकारिता हेतु एक अलग से मंत्रालय का गठन किया गया है। अब ये अपने आप पे एक सेल्फ मिनिस्ट्री, मतलब ये मिनिस्ट्री है, ये अपने आप पे सहकारिता मंत्रालय एक अलग मंत्रालय है।
6 जुलाई 2021 को केंद्र सरकार ने आ, मतलब सहकार से समृद्धि के विजन को साकार करने के लिए एक पृथक मंत्रालय को नाम नामित किया। किसे? सहकारिता मंत्रालय। किसके लिए? केंद्र सरकार ने सहकार में समृद्धि, सहकार में समृद्धि के विजन के लिए, ठीक है। तो मिनिस्ट्री ऑफ जो है कोऑपरेशन का गठन किया गया। अब इस जो है इस नए मंत्रालय का कार्यभार अमित शाह जी कैबिनेट मंत्री आ, को ये सौंपा गया है। उसके मंत्री कौन है भाई? सहकारी मंत्री अमित शाह जी हैं जो कि होम मिनिस्टर हैं। बीएल वर्मा को सहकारिता मंत्रालय में राज्य मंत्री के तौर पे नियुक्त किया गया बीएल वर्मा को। यह मंत्रालय देश में सहकारिता आंदोलन यानी कोऑपरेटिव मूवमेंट को मजबूत करने के लिए एक अलग प्रशासनिक, कानूनी और नीतिगत ढांचा प्रदान करेगा। यह मंत्रालय सहकारी समितियों के लिए ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की जो प्रक्रियाओं को बेहतर बनाएगा। बहु राज्य सहकारी समितियों एमएससीएस यानी मल्टी स्टेट कोऑपरेटिव के विकास को भी सुदृढ़ और सक्षम बनाएगा। सहकारिता को आ, सहकारिता के महत्व को बढ़ावा देने के लिए जो संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2012 को सहकारिता का अंतरराष्ट्रीय वर्ष 2012 को ध्यान रखना, किसने? संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इंटरनेशनल ईयर ऑफ कोऑपरेशन घोषित किया था। ओके, अंतरराष्ट्रीय सहकारिता जो दिवस है, इंटरनेशनल डे ऑफ कोऑपरेटिव, तो प्रतिवर्ष जुलाई माह के प्रथम शनिवार को मनाया जाता है। वहीं वर्ष 2021 में 3 जुलाई को अंतरराष्ट्रीय सहकारिता दिवस के तौर पे इसे मनाया गया, सेलिब्रेट किया गया। तो ये देखा। अब लोक उद्यम विभाग, थोड़ा सा डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक इंटरप्राइज, 6 जुलाई 2021 को एक प्रेस विज्ञप्ति के माध्यम से लोक उद्यम विभाग को भारी उद्योग और लोक उद्यम मंत्रालय से निकाल करके वित्त मंत्री मतलब वित्त मंत्रालय से जोड़ दिया गया है। तो जो लोक उद्यम विभाग है, डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेस, इसको कहां से निकाल दिया गया है? लोक उद्यम मंत्रालय से। कहां से भाई? लोक उद्यम यानी जो इसमें से पब्लिक एंटरप्राइजेस मिनिस्ट्री थी उससे निकाल करके इसको फाइनेंस मिनिस्ट्री में ऐड किया गया है। इस नए विभाग के जुड़ने से अब वित्त मंत्रालय में छह विभाग हो गए हैं। कितने भाई? छह विभाग हो गए हैं, ध्यान रखना। कौन कौन से विभाग हैं ये पूछा जा सकता है। एक तो आर्थिक कार्य विभाग, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर, और इसका आप तो कार्य जानते हैं कि इसका क्या कार्य है। मैं जब इकोनॉमी आपको पढ़ाया था तो आप मुझे बताएं इस कमेंट करके कि इसका क्या कार्य है, डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर क्या करता है। दूसरा भाई व्यय विभाग है, डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर। तीसरा है राजस्व विभाग यानी डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू। चौथा है निवेश और लोक संपत्ति प्रबंधन विभाग यानी डिपार्टमेंट ऑफ investment and public asset management, DIPAM आपने सुना होगा, है ना। तो ध्यान रखना, निवेश और लोक संपत्ति प्रबंधन विभाग डीपम। पांचवा है वित्तीय सेवाएं विभाग, डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विस, और लोक उद्यम विभाग, डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक इंटरप्राइजेस। साथ ही अब भारी उद्योग और लोक उद्यम मंत्रालय भारी उद्योग मंत्रालय के तौर पे परिवर्तित हो गया है। मतलब जो अभी भारी उद्योग और लोक उद्यम मंत्रालय था वो भारी उद्योग मंत्रालय के तौर पे ये कार्य करेगा। इसमें इंपॉर्टेंट यही है ध्यान रखना कि जो इसमें से मैंने बताया कि इसमें से जो एक पहले मतलब इसके अंतर्गत एक अधिसूचना के माध्यम से जो लोक उद्यम विभाग है जो कि छठवां नंबर है डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक इंटरप्राइजेज, अब वित्त मंत्रालय के अंतर्गत फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत इसे ऐड कर दिया गया है। ओके, अखिल भारतीय उच्च शिक्षा सर्वेक्षण, इसे देख लो भाई, ये जो सर्वे है इसे ध्यान से सुनना। वर्ष 2010-11 के आंकड़ों के आधार पर पहला अखिल भारतीय उच्च शिक्षा सर्वेक्षण यानी all India survey of higher education वर्ष 2011 में जारी किया गया था। तो शिक्षा के लिए, हायर एजुकेशन के लिए जो सर्वे हुआ था वेरी फर्स्ट टाइम 2011 में जारी किया गया था। यह सर्वेक्षण इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से किया गया था और इस उद्देश्य हेतु एक पूर्णता यानी समर्पित पोर्टल जो है www.ai यानी all India survey survey on the higher education dot government dot in यानी जी ओ वी डॉट इन ये विकसित किया गया था, ये पोर्टल था। ओके, अब देश में उच्च शिक्षा प्रदान करने वाली सभी संस्थानों को ये क्लिप करेगा, आच्छादित करेगा और इस सर्वेक्षण के विभिन्न मानदंडों जैसे कि टीचर्स हो गए, छात्र का एनरोलमेंट हो गया, नामांकन हो गया, परिणाम रिजल्ट हो गया, और वहीं शिक्षा वित्त फाइनेंस हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, ये सभी आंकड़े एकत्र किए जाते हैं और इन आंकड़ों के माध्यम से शैक्षिक विकास के विभिन्न संकेतक इंडेक्स जैसे कि सकल नामांकन अनुपात जीईआर यानी ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो, वहीं छात्र सात छात्र शिक्षक अनुपात जो कि पीटीआर यानी प्यूपिल टीचर रेशियो, लोगों का जो है बच्चों का रेशियो टीचर के साथ। अब इसके साथ साथ लैंगिक समानता सूचकांक जेंडर पैरिटी इंडेक्स, ठीक है, तो इन आदि की गणना करी जाती है, तो ध्यान रखना इसमें। और ये आंकड़े जो है नीतिगत निर्णयों के निर्माण में निर्माण और शिक्षा क्षेत्र के विकास और अनुसंधान में हेल्प करते हैं। आपको क्या इससे आ, मतलब पहला तो आपने सूचकांक 2011 में जारी किया all India survey on higher education, और इसके कौन-कौन से जो इंपॉर्टेंट ऐसे आ, संकेतक हैं तो वो इंपॉर्टेंट है।
अब ये देखो, इसमें से जो फैक्ट जो याद रखना है, 10 जून 2021 को केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने इसके, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि इसके मंत्री कौन है। तो केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने अखिल भारतीय उच्च शिक्षा सर्वेक्षण यानी all India survey on higher education 2019-20 जारी किया। जो रिपोर्ट 2019-20, ध्यान रखना कब जारी हुई, ये 10 जून 2021 को, लेकिन ये रिपोर्ट कौन सी है, 2019-20। अब उच्च शिक्षा विभाग यानी department of higher education DHE जो है, इसके द्वारा वार्षिक तौर से जारी ये जो रिपोर्ट है श्रृंखला में यह दसवीं रिपोर्ट है, ध्यान रखना 2019-20 ये दसवीं रिपोर्ट है इस श्रृंखला में, प्रत्येक वर्ष जारी होती है। उच्च शिक्षा में कुल नामांकन टोटल एनरोलमेंट जो है वर्ष 2018-19 के 3.7 करोड़ की तुलना में वर्ष 2019-20 में तीन दशमलव जीरो चार करोड़, जो जीरो, सॉरी, तीन दशमलव जीरो चार प्रतिशत वृद्धि के साथ यह यानी तीन दशमलव आठ पाँच करोड़ रहा है। कितना भाई, तीन दशमलव आठ पाँच करोड़। तो इसमें से ये कह लो कि जीरो दशमलव, सॉरी, तीन दशमलव जीरो चार प्रतिशत की वृद्धि के साथ इसमें ये वृद्धि दर्ज हुई है। इसके साथ साथ कुल नामांकन में महिलाओं की संख्या उनचास प्रतिशत है, ठीक है। भारत में छात्रों को सबसे अधिक नामांकन के मामले में उत्तर प्रदेश को प्रथम स्थान है और यूपी का एग्जाम है तो इंपॉर्टेंट और हो जाता है। इसके बाद महाराष्ट्र और तमिलनाडु का स्थान आता है। किसका भाई? महाराष्ट्र और तमिलनाडु का आता है। सकल नामांकन अनुपात ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो जीईआर में उच्च शिक्षा में नामांकित पात्र आयु वर्ग के छात्रों का प्रतिशत वर्ष 2014-15 में 24.3% के मुकाबले वही 2019-20 में 27.1% रहा है। किसका? ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो, ध्यान रखना वृद्धि हुई है। उच्च शिक्षा में संलग्न संस्थानों की कुल संख्या के संदर्भ में भी उत्तर प्रदेश जो है टॉप मोस्ट पे रहा है, यानी उच्च शिक्षा में संलग्न संस्थानों की कुल संख्या के आधार पे कितने? 8,985। इसके बाद महाराष्ट्र में 6,000 दूसरे स्थान पर है, 6,952 और कर्नाटका में 5,806। उच्च शिक्षा में लैंगिक समानता की अगर हम बात करते हैं तो जेंडर पैरिटी इंडेक्स 2018-19, जो कि 2018-19 के एक दस मतलब एक के मुकाबले वर्ष 2019-20 में एक दशमलव जीरो एक रहा है। वहीं अखिल भारतीय स्तर पर इसमें भी वृद्धि हुई है। अखिल भारतीय स्तर पर 2019-20 में उच्च शिक्षा के छात्र शिक्षक अनुपात जो पीटीआर है ये 26 रहा है। कितना भाई? 26। ओके।
उच्च शिक्षा में विदेशी छात्रों को प्रतिनिधि की आ, मतलब जो प्रतिनिधित्व कितना कितना है, नेपाल के जो छात्रों की संख्या 28.1 प्रतिशत, अफगानिस्तान के बच्चों का जो स्टूडेंट है 9.1 प्रतिशत, बांग्लादेश के 4.6 प्रतिशत, भूटान के जो हैं 3.8 प्रतिशत और सूडान के 3.6 प्रतिशत। भारत में कॉलेज की संख्या में शीर्ष चार मतलब आठ राज्य जो है कॉलेजों की संख्या में उत्तर प्रदेश टॉप मोस्ट पर है, याद रखना। महाराष्ट्र नंबर सेकंड पे, कर्नाटका नंबर थर्ड पे, राजस्थान नंबर फोर्थ पे, Andhra Pradesh number fifth, Tamil Nadu number six पे, मध्य प्रदेश और फिर गुजरात है। ये आपने देख लिया। अगला अगला हमारा इशू है सीईओ वाटर मैंडेट। ये क्या है जरा इस पे थोड़ा सा नजर डालिए। सीईओ वाटर मैंडेट जो है सार्वजनिक निजी भागीदारी वाली एक अद्वितीय पहल है। किसकी? सार्वजनिक और निजी भागीदारी यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पीपीपी। तो पीपी मॉडल की एक अद्वितीय भागीदारी है जो कि जल संबंधी वैश्विक चुनौतियों के समाधान के लिए व्यापारिक नेतृत्वकर्ता बिजनेस लीडर्स को एक मंच लाती, मंच उपलब्ध करवाती है। इसकी स्थापना UN global compact, UN global compact के द्वारा 2007 में की गई थी और संयुक्त राष्ट्र महासचिव और यूएन ग्लोबल मतलब जो संयुक्त राष्ट्र महासचिव और साथ में यूएन ग्लोबल कॉम्पैक्ट जो कि इसकी विशेष पहल का कार्यान्वयन पैसिफिक इंस्टीट्यूट कैलिफोर्निया में जो स्थित है इसकी भागीदारी में किया गया। सीईओ वाटर मैंडेट की हस्ताक्षरकर्ता छह बड़ी कंपनियां हैं। इस छह बड़ी कंपनियों में देखोगे कि कार्यवाही करने और प्रगति पर सालाना रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए ये प्रतिबद्ध है। इस पहल के तहत प्रतिबद्धता जो कमिटमेंट है तो छह क्षेत्र हैं। एक प्रत्यक्ष संचालन यानी डायरेक्ट ऑपरेशन, दूसरा सामूहिक कार्यवाही कलेक्टिव एक्शन, तीसरा सार्वजनिक नीति पब्लिक पॉलिसी, चौथा है जो आपूर्ति श्रृंखला और जल संभरण यानी supply chain and watershed management, और है सामुदायिक सहभागिता कम्युनिटी इंगेजमेंट एंड ट्रांसपेरेंसी। तो ये जो है सीईओ वाटर मैंडेट, इसमें बस यह ध्यान रखना है कि भाई ये पीपीपी मॉडल पर एक अद्वितीय पहल है। इसमें से ये जरूरी याद रखना जरूरी नहीं है कि इसमें से कौन-कौन सी कंपनियां हैं। ओके, इंपॉर्टेंट क्या है कि भाई एक 4 जून 2021 को जारी प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार भारत की सबसे बड़ी विद्युत उत्पादक कंपनी एनटीपी, एनटीपीसी भारत की सबसे बड़ी विद्युत, विद्युत उत्पादक कंपनी है। तो एनटीपीसी जो limited CEO water mandate, CEO water mandate है, इसके हस्ताक्षरकर्ता बन गई है। तो ये इंपॉर्टेंट है। इसके साथ एनटीपीसी लिमिटेड कुशल जल प्रबंधन पर ध्यान केंद्रित करने वाली प्रतिष्ठित कंपनियों की सूची में शामिल हो गई है।
सीईओ वाटर मैंडेट पर हस्ताक्षर करने के उपरांत अब जो है यानी एनटीपी, एनटीपीसी जो है लिमिटेड विद्युत उत्पादन की अपनी मुख्य व्यावसायिक गतिविधि के साथ। ओके, इसके साथ साथ जल संभरण प्रबंधन हेतु थ्री आर यानी रिड्यूस कम करना, फिर है यानी पुनर्प्रयोग जो रीयूज, और फिर है रिसाइकिल पुनर्चक्रण। मतलब इसमें क्या है कि जो व्यावसायिक गतिविधियों के साथ मतलब अंजाम देने के साथ ही जल संभरण और प्रबंधन के लिए थ्री आर को बढ़ावा देगी। थ्री आर मतलब एक रीयूज, रिड्यूस और रिसाइकिल्स। अब आपको ये बता दें अगस्त 2021 में भारत की दो अन्य कंपनियां, एक जल जो कि जयपुर राजस्थान, सृष्टि लाइफ साइंसेस बड़ोदरा गुजरात भी सीईओ वाटर मैंडेट की हस्ताक्षरकर्ता बन गई है। तो दो यहाँ की कल कंपनियां जो कि रिसेंटली अब तक सीईओ वाटर मैंडेट को विश्व की कुल 203 कंपनियों का समर्थन प्राप्त है। भारत की भी विभिन्न कंपनियों के द्वारा इस पहल पर हस्ताक्षर किए गए हैं, जिनका मैं कुछ इंपॉर्टेंट विवरण दे देता हूं। भारत की ये कंपनियां हैं, कब कब बनी। Adani ports and special economic zone limited, एक दिन चर्चा में था अडानी पोर्ट, याद होगा 2020 औद्योगिक परिवहन उद्योग क्षेत्र से। दूसरी है बांका जो है बांका बायुलू 2014 में हस्ताक्षर करता, गैस जल और जो है मल्टी यूटिलिटी उद्योग क्षेत्र की कंपनी है ये। वहीं हिंदुस्तान जो है construction, Hindustan construction company limited SCC 2009 में साइन करी। वहीं गल्प जूस इंडिया 2020 में साइन करी। हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड 2020 में साइन करी। इंफोसिस लिमिटेड 2014 में, टाटा स्टील 2010 में, टेक महिंद्रा 2020 में, एनटीपीसी रिसेंटली 2021 में, अगेन इंपॉर्टेंट है। आरआर कोविल लिमिटेड, आरआर जो है जो केबल है तो 2014 में, जो है मैत्री एक्वाटेक 2020 में, एक जल 2021 में, सृष्टि लाइफ साइंसेज 2021 में। तो ये कंपनियां हैं, ध्यान रखना। ओके, एनटीपीसी ऊर्जा सघन जो लक्ष्यों की घोषणा, तो 27 जून 2021 को जारी प्रेस विज्ञप्ति के अनुसार एनटीपीसी जो है ये भारत में ऊर्जा क्षेत्र के अंतर्गत एक ऐसी पहल ऊर्जा कंपनी बन गई जिसमें से ऊर्जा पर संयुक्त राष्ट्र उच्च स्तरीय संवाद जो है यानी UN high level dialogue on energy के अंग के तौर पे अपने ऊर्जा सघन लक्ष्यों को घोषित किया है। एनटीपीसी ने 2032 तक 60 गीगावाट, ध्यान से सुनना, 60 गीगावाट तक की नवीनीकरणीय ऊर्जा क्षमता की स्थापना का लक्ष्य निर्धारित किया है। 60 गीगावाट है 2032 तक एनटीपीसी का। एनटीपीसी ने वर्ष 2032 तक शुद्ध ऊर्जा तीव्रता, नेट एनर्जी जो इंटेंसिटी है, इसमें से 10% की कटौती का लक्ष्य भी निर्धारित किया है। ओके।
अब भारत का सबसे बड़ा सौर पार्क सुन लो थोड़ा सा, जो सौर पार्क यहाँ से क्वेश्चन भी बनने लायक है। 12 जुलाई 2021 को नवीन और नवीनीकरणीय ऊर्जा रिन्यूएबल एनर्जी, तो नवीन और नवीनीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने जो है एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड को गुजरात स्थित कच्छ के रन, जो कच्छ का रन है, इसमें सौर पार्क की स्थापना के लिए मंजूरी दी है। दोबारा सुनना, एक ये जो मंत्रालय है रिन्यूएबल एनर्जी जो मिनिस्ट्री है, इसने रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड को भारत की जो गुजरात स्थित कच्छ का रन है, इसमें सौर पार्क की स्थापना का मंजूरी दी है। यह भारत का सबसे बड़ा सौर पार्क होगा, ध्यान रखना, जो कच्छ के रन में होगा। इसकी जो क्षमता है सैतालीस सौ पचास मेगावाट, सैतालीस सौ पचास मेगावाट। इस पार्क में व्यावसायिक स्तर पर हरित हाइड्रोजन, ग्रीन हाइड्रोजन के उत्पादन की योजना है। 13 जुलाई 2021 को एनटीपीसी जो है रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड के केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के साथ देश की प्रथम हरित हाइड्रोजन परिवहन जो परियोजना है ग्रीन हाइड्रोजन मोबिलिटी प्रोजेक्ट की स्थापना के लिए एक समझौता ज्ञापन यानी एमओयू हस्ताक्षरित किया है। हाल ही में एनटीपीसी ने विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में स्थित जो है सिमहाद्री ताप विद्युत संयंत्र के जलाशय पर भारत के सबसे बड़े तैरते सौर ऊर्जा संयंत्र जो फ्लोटिंग सोलर प्लांट की स्थापना की है। इस तैरते सौर ऊर्जा संयंत्र की क्षमता 10 मेगावाट है। इसके अतिरिक्त तेलंगाना में जो है रामागुंड सॉरी गुंडम, इनमें एनटीपीसी के द्वारा 100 मेगावाट क्षमता के तैरते हुए, ये तैरते हुए सोलर प्लांट है संयंत्र जो संयंत्र की स्थापना की घोषणा करी है। वही एनटीपीसी रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड जो है तो 100% स्वामित्व वाली एक अनुषंगी इकाई है, 100% स्वामित्व वाली। ओके, वो देखा आपने तृतीय सतत विकास लक्ष्य और भारत सूचकांक और डैशबोर्ड 2020-21, इसे थोड़ा सा देखा। कल मैं जब गरीबी पढ़ा रहा था तो इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस किया था, जब इंडियन इकोनॉमी की क्लासेस डिस्कस कर रहा था। देखो 30 जून 2021 को तीसरा यानी सतत विकास लक्ष्य जो है तो भारत सूचकांक और डैशबोर्ड 2020-2021 यानी third SDG sustainable development goal India index and the dashboard 2021 NITI Aayog द्वारा जारी किया गया। इस सूचकांक को नीति आयोग द्वारा सांख्यिकी यानी स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोग्राम जो कि कार्य जो है ministry of statistics programme and implementation, तो सांख्यिकी कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा, जिसको मोस्पी बोलते हैं, और संयुक्त राष्ट्र भारत के नेतृत्व वाली एजेंसियां जो कि प्रमुख केंद्रीय मंत्रालयों के सहयोग से डिजाइन और विकसित किया गया है। यह सूचकांक भारत के सभी राज्यों, सभी यूनियन टेरिटरीज और संयुक्त राष्ट्र के एसडीजी 2030 का जो आ, मतलब जो गोल है तो इसको प्राप्त करने के संदर्भ में उनकी प्रगतिशीलता की निगरानी का एक प्रमुख उपकरण है। इस रिपोर्ट को सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल भारत सूचकांक और डैशबोर्ड 2020 इक्कीस जो है partnership partnership in the decade of the action शीर्षक के साथ जारी किया गया है। ये एक्चुअल में सतत विकास लक्ष्य जो है तो भारत सूचकांक 3.0 भारत सूचकांक, ठीक है, एसडीसी एसडीजी इंडिया इंडेक्स 3.0 के अंतर्गत 16 एसडीजी में प्रदर्शन के आधार पर राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों को रैंक देना है। वहीं वर्ष 2020-21 की रिपोर्ट में 115 संकेतकों के प्रयोग के द्वारा निर्मित किया गया ये 16 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के सत्रह सॉरी सत्तर उपलक्ष्यों को भी आच्छादित करता है। इस संकेतकों को जो मुस्पी है, ये मंत्रालय है, इसके अंतर्गत राष्ट्रीय संकेतक framework, national indicator framework NIF से लिया गया है। वहीं कुल 16 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 17 है जो कि इसमें से लक्ष्यों के संदर्भ में प्रत्येक राज्य केंद्र शासित प्रदेश के प्रदर्शन और शून्य से 100 के पैमाने पर मापा गया है। इसमें से राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल भारत सूचकांक स्कोर के आधार पर इसमें से क्लासिफाई किया गया है। एक जो एस्पिरेंट यानी जो आकांक्षी जीरो से उनचास अंक, अच्छा प्रदर्शन परफॉर्मर 50 से चौसठ अंक जो है, अग्रणी फ्रंट जो रनर है पैंसठ से निन्यानवे और जो अचीवर है सौ अंक। ये इसमें से मतलब संकेतक ये इंडेक्स है। नवीनतम रिपोर्ट में भारत का संयुक्त स्कोर जो है कंपोजिट स्कोर छाछठ रहा है और जो कि जो छाछठ है तो देखो अग्रणी फ्रंट रनर यानी जो जबकि 2019 में एसडीजी भारत सूचकांक में यह 60 रहा है, तो ये अच्छा परफॉर्मर में, लेकिन अब जो है रिसेंटली जो है जारी हुआ है ये फ्रंट रनर है। ये 2020-21 में उत्तराखंड, गुजरात, महाराष्ट्र, मिजोरम, पंजाब, हरियाणा, त्रिपुरा, दिल्ली, लक्षद्वीप, अंडमान एंड आइलैंड निकोबार, जम्मू कश्मीर, लद्दाख ये अग्रणी की श्रेणी में है। अग्रणी मतलब ये फ्रंट रनर की श्रेणी में। इस सूचकांक में राज्यों की संयुक्त रैंकिंग में केरल जो कि सबसे ज्यादा स्कोर 75 यानी टॉप मोस्ट पे रहा है, जबकि हिमाचल प्रदेश, तमिलनाडु दोनों का स्कोर चौहत्तर रहा है। ठीक है, तमिलनाडु का और हिमाचल प्रदेश का दूसरे स्थान पर है। एसडीजी जो है भारत सूचकांक 2020-21 शीर्ष राज्य टॉप मोस्ट पर केरल, ध्यान रखना है 75 स्कोर के साथ। हिमाचल और तमिलनाडु चौहत्तर चौहत्तर सेकंड नंबर पर है। फिर थर्ड नंबर पर आपको मतलब ये थर्ड नंबर पर ही कह, कह लो, मतलब ये जो स्टेट है ध्यान रखना, तो देखो है सेकंड नंबर पर हिमाचल और तमिलनाडु हो गए चौहत्तर के साथ। आंध्र प्रदेश, गोवा, कर्नाटक, उत्तराखंड बहत्तर स्कोर के साथ थर्ड नंबर पर। सिक्किम जो है आप देखोगे इकहत्तर के साथ चौथे चौथे नंबर पर और पांचवें नंबर पर महाराष्ट्र सत्तर के साथ। ये इसमें से स्टेट है, देखो ये जो लिखे हुए हैं तो ध्यान रखना, इस पे जब बहुत फोकस, ये नंबरिंग पे मत फोकस करना। इसमें से देखो एक ये स्टेट, एक ये दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, इस वजह से ये रैंक है, ध्यान रखना। ओके।
आगे एसडीजी भारत सूचकांक 2020-21 अंतिम पांच राज्य की अगर बात करें, अंतिम पांच राज्य जो है इसमें से, तो बिहार, ठीक है, मतलब एकदम अंतिम पे बावन स्कोर के साथ। झारखंड लास्ट अंतिम है ये छप्पन के साथ। असम ये थर्ड लास्ट है सत्तावन के साथ। जो है मतलब अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, राजस्थान, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश साठ स्कोर के साथ, यानी बाईसवें स्थान पर है। ये रैंक है, ध्यान रखना, बाईसवें स्थान पर, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश की रैंकिंग एसडीजी 2021 में बाईसवें स्थान पर। छत्तीसगढ़, नागालैंड, उड़ीसा ये करीब जाके एक, आ, मतलब इकसठवें स्कोर के साथ उन्नीसवें, तो सबसे लास्ट 28 रैंक में बिहार है। एसडीजी भारत सूचकांक 2020-21 में केंद्र शासित प्रदेशों की थोड़ा सा देख लो, ये चंडीगढ़ टॉप मोस्ट पर है, ओके, उन्यासी अंक के साथ, बहुत ज्यादा राज्यों से भी ज्यादा इसने स्कोर प्राप्त किया है। दूसरे नंबर पर दिल्ली, पुडुचेरी और लक्षद्वीप अड़सठ अंक के साथ, जो कि पांचवा इनका जो स्कोर है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है वो किस आ, मतलब सड़सठ अंक के साथ। सातवां जो है जम्मू और कश्मीर लद्दाख जो कि छाछठवें स्कोर के साथ। आठवां है दादर नगर हवेली दमन और दीव बासठवें स्कोर के साथ। तो राज्यों का प्रदर्शन जो आकांक्षी मतलब जीरो से उनचास तक जिनको आ, मतलब अंक प्राप्त होते हैं, ये प्रदर्शन कोई नहीं की श्रेणी में। अच्छा प्रदर्शन जो परफॉर्मर 50 से चौंसठ के बीच, तो इसमें से मणिपुर, मध्य प्रदेश, ध्यान रखना आकांक्षी जो जीरो से उनचास में कोई ऐसा राज्य नहीं है जो मतलब खराब प्रदर्शन, काफी खराब आकांक्षी की श्रेणी में हो, ठीक है। लेकिन 50 से चौसठ में बहुत सारे राज्य हैं अच्छा परफॉर्मर, मणिपुर, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, नागालैंड, उड़ीसा, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, असम और झारखंड। आपको याद क्या रखना है भाई, यूपी का एग्जाम देने जा रहे हो, उत्तर प्रदेश पीसीएस का, तो उत्तर प्रदेश परफॉर्मर की कैटेगरी में है। और यहाँ पर आप देखो कि इसकी रैंक क्या है, इसने उत्तर प्रदेश ने ये देखो इसने 60 अंक प्राप्त किए हैं और 60 अंक देखो 50 से 60 में परफॉर्मर है। अब जो फ्रंट रनर है, जो अग्रणी है, इसमें से केरला हो गया, केरला हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, तमिलनाडु हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, कर्नाटक, उत्तराखंड, सिक्किम, महाराष्ट्र, गुजरात, तेलंगाना, मिजोरम, पंजाब, हरियाणा, त्रिपुरा। अब अचीवर में कोई नहीं है, ओके। केंद्र शासित प्रदेशों में आकांक्षी में यहाँ भी कोई नहीं है। अच्छा प्रदर्शन में दादर नगर हवेली, दमन और दीव है। अग्रणी फ्रंट रनर में चंडीगढ़, दिल्ली, लक्षद्वीप, पुडुचेरी, अंडमान निकोबार आइलैंड, जम्मू और कश्मीर, लद्दाख, और अचीवर में यहाँ भी कोई नहीं है, ओके। ये आपने देखा। दूसरा इशू है एक नए डिजिटल मीडिया के दिशा निर्देश, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। देखो जरा, भारत सरकार ने वेरी फर्स्ट टाइम पहली बार 25 फरवरी 2021 को सूचना प्रौद्योगिकी कानून यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी लॉ 2000 के अंतर्गत मध्यवर्ती दिशा निर्देश और डिजिटल मीडिया आचार संहिता, digital media code of conduct प्रस्तावित की है। यह आचार संहिता तीन महीने की पूर्व नोटिस के तौर पे लाई गई थी, पूर्व नोटिस के तौर पे, जिसे 25 मई 2021 को लागू किया गया। अब यह आचार संहिता सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 2000 की धारा सत्तासी की, ध्यान से सुनना, धारा सत्तासी की उपधारा दो के खंड या और याछा, यानी धारा सत्तासी सेक्शन जो है 87 का जो है सब सेक्शन दो, इसका जो खंड है तो या और याछा द्वारा प्रदान की गई शक्तियों का प्रयोग पे लाई गई है। तो पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि भाई जो है ये डिजिटल मीडिया के दिशा निर्देश हैं, तो ये रिसेंटली ये कानून आया, लेकिन कौन सा, इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी लॉ 2000 के अंतर्गत ये एक आ, मतलब तीन महीने के नोटिस पूर्व के आ, माध्यम से इसे लाया गया। इंपॉर्टेंट क्या है ये ध्यान देने योग्य बात है, और यही आ, मतलब यहां से क्वेश्चन पूछा जाएगा, हो सकता है यहां से भी पूछ ले। तो धारा सत्तासी उपधारा दो और इसके खंड या और याछा को ध्यान रखना। ये कानून कौन सा है, यानी इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी लॉ 2000, 2000, ठीक है। ये जारी कब हुआ, फरवरी 2021 में, 25 फरवरी। अब देखो व्हाट्सअप आप जो चला रहे हो, यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर आदि मध्यवर्तियों के लिए आचार संहिता में यह प्रावधान है कि यथास्थिति जो है अपनी वेबसाइट, मोबाइल आधारित अनुप्रयोग जो एप्लीकेशंस है या दोनों पर, चाहे वेबसाइट हो या मोबाइल, तो दोनों पर किसी व्यक्ति द्वारा अपने कंप्यूटर संसाधनों तक पहुंच या उप, उपयोग के लिए नियम और विनियमन, प्राइवेसी नीति जो है तो उपभोगकर्ता करार को प्रकाशित करेंगे। ध्यान से सुनना, इसमें क्या है कि भाई ये जो मान लो ये जैसे व्हाट्सअप, यूट्यूब, फेसबुक, ये सभी जो ऐप हैं या इनकी जो साइट है, तो अपनी वेबसाइट पे, मतलब ये अपनी वेबसाइट पे या मोबाइल आधारित अनुप्रयोग जो एप्लीकेशन है ऐप पर, दोनों पर किसी व्यक्ति के द्वारा, किसी व्यक्ति के द्वारा अपने कंप्यूटर संसाधनों तक पहुंच या उपयोग के लिए नियम और विनियमन, उसके क्या उपयोग के लिए क्या नियम और विनियमन होने चाहिए, प्राइवेसी पॉलिसी जो है और उपभोगकर्ता करार को प्रकाशित करेंगे। जो उपभोगकर्ता करार है इसको अब मध्यवर्ती अपने उपभोगकर्ता को यह बताएंगे।
कि वह ऐसी किसी भी सूचना को होस्ट या प्रदर्शित या अपलोड या ऊपर जो है उपांतरित या प्रकाशित या प्रसारित या भंडारित या अपडेट नहीं करेंगे या साझा नहीं करेंगे जो किसी भी अन्य व्यक्ति के संबंध में रखती हो। तो प्राइवेसी पॉलिसी पे क्या कि आप कोई भी चीज, चाहे आप अपडेट, सूचना, भंडारण, प्रदर्शन, अपलोड, उपांतरित कुछ भी नहीं करेंगे जो किसी कोई, कोई भी व्यक्ति, मान लो कि किसी भी अन्य व्यक्ति के संबंध में अगर वो इंफॉर्मेशन हो जिसके प्रति उपभोगकर्ता के पास कोई अधिकार नहीं है। पहला तो ये अपमानजनक है, अश्लील है यदि, या फिर कामोद्दीपक है, मतलब ये अगर मतलब अश्लीलता है या बाल यौन शोषण से संबंधित है तो किसी दूसरे व्यक्ति की निजता को भंग करने वाली है या निंदाकारी है या कुछ इससे और संबंधित है, तो प्रकाशित मतलब कोई राइट्स नहीं है कि आप क्या करें, उसको प्रसारित करें। ठीक है। वहीं बालक अगर 18 वर्ष से कम की आयु के मतलब है तो उसके लिए ये हानिकारक माना जाता है। अब मध्यवर्ती को अपने जो ये मीडिएटर्स हैं अपने शिकायत अधिकारी का नाम, संपर्क ब्यौरों के साथ उस पूरे तंत्र का प्रकाशन अपनी वेबसाइट पर आ, करना होगा। इसके जरिए किसी भी शिकायत का निवारण जो है किया जाना है। अब शिकायत अधिकारी जो है 24 घंटे के भीतर मामले को जो है अभी स्वीकार करेगा और इसकी प्राप्ति की तारीख 15 दिनों के भीतर इसका निपटारा करेगा। अब मध्यवर्ती जो मुख्य अनुपालक की नियुक्ति करेगा, ठीक है, साथ में जो ये अधिनियम है, यहाँ अधिनियम से तात्पर्य सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम का है, यानी इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी, तो उसके अधीन बनाए गए हैं नियमों का अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। आचार संहिता डिजिटल मीडिया के लिए उक्त नियमों, बुनियादी करार और जो एग्रीमेंट है उनका अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए कुछ विशेष प्रावधान भी है। क्या क्या है कि इसके अनुसार प्रकाशकों के संबंध में की गई शिकायतों के समाधान के लिए त्रिस्तरीय संरचना होगी। इसमें से जैसे प्रकाशकों के द्वारा स्वतः विनियमित, दूसरा ये है प्रकाशकों के द्वारा स्वतः विनियामक निकायों द्वारा स्वतः विनियमन, तीसरा है केंद्रीय सरकार के द्वारा निरीक्षण क्रियाविधि। तो आचार संहिता के संबंध में जो प्रकाशक के द्वारा प्रकाशित अंतर्वस्तु के बारे में शिकायत करने वाला व्यक्ति शिकायत समाधान क्रिया विधि पर अपनी शिकायत प्रस्तुत करेगा। वहीं स्वतः विनियामक निकाय की अध्यक्षता जो है उच्चतम न्यायालय या किसी उच्च न्यायालय के रिटायर्ड यानी सेवानिवृत्त जो जज है, न्यायाधीश है, या मीडिया, प्रसारण, मनोबल, बाल अधिकारी, मानवाधिकार या किसी भी स्वतंत्र प्रतिष्ठित व्यक्ति के द्वारा करी जाएगी।
इसके अन्य सदस्य मीडिया, प्रसारण, बाल अधिकारी या मानवाधिकार जैसे अन्य सुसंगत क्षेत्रों को अधिकतम छह विशेषज्ञ इसमें से जो उससे सुसंगत क्षेत्र होंगे इसमें से विशेषज्ञ होंगे। तो आचार संहिता में केंद्रीय सरकार के द्वारा निरीक्षण क्रियाविधि के लिए एक अंतर विभागीय समिति की स्थापना का प्रावधान है। इस स्तर पर शिकायत, जो शिकायतें इसी समिति के सुपुर्द की जाएंगी। यह समिति प्रकाशकों को समुचित दिशा निर्देश और जो परामर्शिका जारी करेगी। आचार संहिता के अनुपालन के लिए प्रकाशकों को आदेश और निर्देश जारी किए जाएंगे। इसके लिए मंत्रालय के द्वारा प्राधिकृत अधिकारी के तौर पे ऐसे व्यक्ति को जो भारत सरकार के संयुक्त सचिव के स्तर से नीचे ना हो नियुक्त किया जाएगा। ये ध्यान रखना। ये आपने जो प्राइवेसी पॉलिसी थी खूब ये हो हल्ला मचा था उसी के संबंध में है, ये ध्यान रखना, पूछा जा सकता है। ओके, मैंने सारी चीजें हूबहू आपको यहाँ पर समझा दी हैं बिना कोई लाग लपेट और काट छाट के। क्यों? क्योंकि भाई ये यहाँ से कहीं भी कोई भी क्वेश्चन बना सकता है। ओके, अब थोड़ा सा विधानसभा चुनाव जो है 2021 में जो हुए इनके बारे में देख लो। चुनाव लोकतांत्रिक व्यवस्था की एक इंपॉर्टेंट प्रक्रिया है, आप ये भी जानते हैं, ठीक है। अब इसके द्वारा जनता अपने प्रतिनिधियों को चुनती है। उन्नीस सौ इक्यावन बावन में जो हुए देश के पहले आम चुनाव के साथ देश की सभी विधानसभाओं में भी जो सभी विधानसभा में जो चुनाव आयोजित हुए थे। अब इसी परिप्रेक्ष्य में जो वर्ष 2021 के अप्रैल मई और मतलब ये जो अप्रैल मई के माह में चार राज्यों, कहाँ कहाँ, केरल, पश्चिम बंगाल, असम और तमिलनाडु में और केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी में चुनाव संपन्न हुए हैं। ये अप्रैल मई में बहुत, जब सेकेंड वेव आई तो लोग कह नहीं रहे थे कि एकदम भयावह मच गया था, है ना। तो ये उसी टाइम ये जो है चुनाव हेल्ड हो रहे थे। थोड़ा सा मैं इसमें से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज बता दूं क्योंकि पूछा जा सकता है। तो पहला कि पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव के बारे में देख लो। पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में देखो भारत निर्वाचन आयोग की ओर से कुल आठ चरणों में चुनाव करवाया गया। तो इंपॉर्टेंट ये है कि आठ चरणों में चुनाव हुआ, ठीक है। आठ चरणों के चुनाव जो है 27 मार्च, ये याद रखना जरूरी नहीं है, 27 मार्च से 19, यानी 27 मार्च से 19 अप्रैल 2021 के बीच होना था। दो सौ बानवे विधानसभा सीटों की मतगणना, दो सौ बानवे विधानसभा सीटों की जो मतगणना 2 मई 2021 को कराई गई, मई 2021। पश्चिम बंगाल विधानसभा में कुल दो सौ चौरानवे सीटों में से दो सौ बानवे पे होना था, ठीक है। इन दो सौ चौरानवे सीटों में से जो 213 सीटें, कितना, 213 सीटें अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस AITMC आप जिसे कहते हैं, तो टीएमसी, AITMC के पास 213 सीटें एब्सोल्यूट मेजोरिटी के साथ। 77 सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास, जो कि अब 77 नहीं रह गई हैं, करीब बहुत सारे इनके जो विधायक हैं टीएमसी में शामिल हो गए हैं। अप्रॉक्सीमेटली इनके पास वही बहत्तर के आसपास सीटें हैं अभी, और वो भी दो तीन दिन में कयास लगाए जा रहे हैं कि दो लोग छोड़ के चले जाएंगे।
ठीक है, ये मेरा कयास नहीं है, ये ध्यान रखना। वहीं इसमें से एक एक सीट जो है स्वतंत्र जो उम्मीदवार, इंडिपेंडेंट जो उम्मीदवार रहे हैं, और साथ में राष्ट्रीय सेकुलर मजलिस पार्टी ने एक सीट जीती है। ठीक है, तो एक सीट स्वतंत्र उम्मीदवार और एक राष्ट्रीय सेकुलर मजलिस पार्टी ने। दो विधानसभा सीटों जैसे क्रमशः जो शमशेरगंज और जो जंगीपुर में विधानसभा प्रत्याशियों की मृत्यु हो गई थी, इस वजह से यहाँ पे चुनाव संपन्न नहीं कराए गए। अब पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव परिणाम में दलीय स्थिति क्या है भाई? राजनीतिक दल में जैसे कि मैंने बताया ए I T M C दो सौ तेरह सीट पाती है और करीब सैतालीस दशमलव यानी नौ प्रतिशत वोट मिलते हैं कुल वैध वोटों के। वहीं भारतीय जनता पार्टी को सत्तर सीटें मिलती हैं और अड़तीस प्रतिशत वोट मिलते हैं। और जो स्वतंत्र हैं इन्हें एक सीट, और राष्ट्रीय सेकुलर मजलिस पार्टी को एक सीट, और इसमें से टोटल दो सौ बानवे, दो सीटें रेस्ट हैं। दो मई 2021 को मतगणना के अनुसार अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस को जो पड़े कुल वैध मतों मतों में से करीब 48 प्रतिशत, सैतालीस दशमलव नौ चार में यानी 48 प्रतिशत, और भारतीय जनता पार्टी को यानी अड़तीस दशमलव एक तीन प्रतिशत वोट मिलते हैं। सीटों के साथ प्राप्त मतों के प्रतिशत में अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी से काफी ज्यादा आगे रही, एब्सोल्यूट मेजोरिटी में सरकार बनाया। और वर्ष उन्नीस सौ बासठ के बाद यह पहला अवसर है जब पश्चिम बंगाल में वामपंथी दलों का प्रतिनिधित्व नहीं है, मतलब ये पहली बार ऐसा हुआ है और ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल की लगातार तीसरी बार चीफ मिनिस्टर चुनी गई हैं और वे नंदीग्राम विधानसभा से हार गई थी और अभी रिसेंटली वो भवानीपुर सीट से काफ़ी ज़्यादा वोटों से जीत गई हैं। तो वो नंदीग्राम से तो हार गई थी, ध्यान रखना, लेकिन अभी उनने जीत लिया है भवानीपुर सीट से दोबारा जो अभी उपचुनाव हुए थे। ठीक है, तमिलनाडु विधानसभा चुनाव के बारे में थोड़ा सा आप देख लो। देखो भाई, ये तमिलनाडु विधानसभा जो चुनाव है, तो तमिलनाडु विधानसभा चुनाव के लिए भारत निर्वाचन आयोग की ओर से अधिसूचना 12 मार्च 2021 को जारी करी गई। राज्य की सभी 234 सीटों में, देखो यहाँ 234 सीटें हैं, तो इसके लिए चुनाव एक ही चरण में 6 अप्रैल 2021 को संपन्न हुए, एक ही चरण में। ओके, इस चुनाव की मतगण-, मन, जो मतगणना है वही 2 मई 2021 को कराई गई। तमिलनाडु विधानसभा की 234 सीटों में से 133 सीटें जो है डीएमके ने, डीएमके, अभी आज ये टाइम नहीं है, नहीं मैं एआईडीएमके और डीएमके के बारे में आपको बताता कि इसमें से आ, श्री अन्नादुरई और जय जे जयललिता, एमजीआर, इनमें इनका क्या-क्या रोल था, वो कभी जब टाइम मिलेगा तो बताऊंगा। ओके, 133 सीटें डीएमके, छाछठ सीटें एआईडीएमके, यही दो मुख्य वहां की पार्टियां हैं। 18 सीटें भारतीय जन सॉरी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने और 4 सीटें भारतीय जनता पार्टी ने जीती हैं। तो ये वहां का मतलब इतनी इतनी सीटें जीती गई हैं। सरकार एआईडीएमके डीएमके सॉरी डीएमके जो है एब्सोल्यूट मेजोरिटी से बनाएगी बनाएगी। अब तमिलनाडु विधानसभा चुनाव परिणाम की दलीय स्थिति, तो भाई द्रविड़ मुनेत्र कड़गम डीएमके एक सौ तैंतीस सैंतीस दशमलव सात प्रतिशत वोट मिलते हैं। फिर बात एआईडीएमके की आती है। अब भाई सत्तर सॉरी सतहत्तर नहीं छाछठ सॉरी ना तैंतीस प्रतिशत वोट मिलते हैं, छाछठ सीटें मिलती हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस 18 सीटें मिलती है, चार प्रतिशत इन्हें वोट मिलता है। पत्ताली मक्कल काची पांच सीटें मिलती हैं, इन्हें पांच सीटें, नाम पत्ताली मक्कल काची। भारतीय जनता पार्टी को चार सीटें मिलती हैं और बिथु थलैया चिरुथैगल काची चार सीटें मिलती हैं। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया दो सीटें, communist party of India Marxist मार्क्सवादी दो सीटें, टोटल दो सौ तैंतालीस हो गई। ओके, तो यहाँ सरकार किसने बन, बनाई भाई? यहाँ पे जो सरकार है डीएमके ने बनाई। अब सात मई 2021 को डीएमके के जो नेता हैं ए के स्टालिन ने तमिलनाडु के नए मुख्यमंत्री के तौर पे इनने शपथ ली, A K Stalin, okay M K Stalin sorry. और यहाँ पे तमिलनाडु में जो सत्ता की बागडोर पिछले 10 वर्षों में एआईडीएमके ऑल इंडिया जो है अन्ना द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम के हाथों में थी। तो ये आपने देख लिया पिछली जो सरकारें कहाँ एआईडीएमके के पास रही हैं। केरल विधानसभा चुनाव देख लो भाई। केरल विधानसभा के चुनाव में भारत निर्वाचन मतलब निर्वाचन आयोग की ओर से अधिसूचना वही 12 मार्च 2021 को जारी की गई। राज्य की 140 सीटों में चुनाव एक ही चरण में होने थे, 6 अप्रैल 2021 को ही संपन्न हुए। राज्य की सभी 140 विधानसभा सीटों के लिए चुनाव एक ही चरण में हुए। अब राज्य की कुल जो है 140 सीटों में से बहुमत के लिए इकहत्तर सीटों की जरूरत होती है। तो communist party of India Marxist के नेतृत्व वाले जो वाम लोकतांत्रिक मोर्चा है एलडीएफ, तो इसने केरल में निन्यानवे सीटें जो जीतने में कामयाबी पाई। ठीक है, साथ में संयुक्त लोकतांत्रिक मोर्चा जो यूडीएफ है इसने केवल इकतालीस सीटें ही जीत पाई। अब बात आती है दो हज़ार बीस, एक, दो हज़ार, मतलब इक्कीस बीस मई, तो पिनराई विजयन ने अगेन केरल के मुख्यमंत्री के तौर पे शपथ लिया। केरल के गठन के बाद पहली बार किसी मुख्यमंत्री ने लगातार दूसरे कार्यकाल, लगातार दूसरे कार्यकाल में शपथ लिया हो। केरल के कुछ विधान मतलब विधानसभा चुनाव परिणाम देख लीजिए, दलीय स्थिति क्या है। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया सत्रह सीटें मिलती हैं, इन्हें मत जो है सात प्रतिशत मिलता है। वहीं कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया बासठ सीटों के साथ जो है मार्क्सिस्ट पच्चीस सीटें मतलब पच्चीस दशमलव चार, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को इक्कीस सीटें मिलती हैं, पच वहीं इंडियन यून जो है इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग को पंद्रह सीटें मिलती हैं, कांग्रेस जो सेकुलर है एक सीट मिलती है, स्वतंत्र जो है छः सीट मिलती है, इंडियन नेशनल लीग को एक सीट मिलती है, जनाधिपतियों केरल जो कांग्रेस में एक सीट मिलती है, साथ में जनता दल सेकुलर को दो सीट मिलती है, केरल कांग्रेस को दो सीट मिलती है, केरल कांग्रेस जैकोबियन को एक सीट मिलती है, केरल कांग्रेस एम को पांच सीट मिलती है, केरल कांग्रेस बी को एक सीट मिलती है, राष्ट्रीय सेकुलर कॉन्फ्रेंस को एक सीट मिलती है, लोकतांत्रिक जनता दल को एक सीट मिलती है, नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी को दो सीट मिलती है, भारतीय क्रांतिकारी मार्क्सवादी को एक सीट मिलती है और बीजेपी को शून्य सीट। असम विधानसभा चुनाव के बारे में थोड़ा सा देख लो भाई। असम की 126 विधानसभा सीटों के लिए भारत निर्वाचन आयोग ने तीन चरणों में जो है चुनाव संपन्न करवाए। अब राज्य विधानसभा के चुनाव चुनाव जो कि 27 मार्च 2021 से 1 अप्रैल और 6 अप्रैल को चुनाव करवाए गए। भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में जो है राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन 126 सदस्यीय असम विधानसभा के लिए चुनाव में से 75 सीटों पर जीत हासिल करे, ठीक है। जबकि विपक्षी दल जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नेतृत्व वाला जो गठबंधन है तो इसने 50 सीटों से इन्हें मतलब इन्हें 50 सीटें ही मिली। असम के पंद्रहवें मुख्यमंत्री के तौर पर राज्यपाल जगदीश मुखी ने हेमंत बिस्वा को शपथ दिलवाई। हेमंत बिस्वा यहाँ के मुख्यमंत्री बने। पुडुचेरी विधानसभा देख लो भाई, पुडुचेरी विधानसभा के चुनाव चुनाव हेतु भारत निर्वाचन आयोग की ओर से 12 मार्च 2021 को अधिसूचना जारी करी गई। राज्य की सभी 30 विधानसभा सीटों के चुनाव एकल चरण में 6 अप्रैल 2021 को संपन्न हुए। राज्य विधानसभा चुनाव में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन राजग तो इसको सत्ता प्राप्त करने के लिए आवश्यक सीटें प्राप्त हो गई। अब भाजपा ने राज्य विधानसभा की 30 सीटों में से 6 सीटें और राजग में शामिल भाजपा के जो सहयोगी अखिल भारतीय जो एनआर कांग्रेस ने 10 सीटें जीत हासिल करी है, ठीक है। अब राजग को सत्ता में स्थापित कर दिया गया है, ध्यान रखना। इसके साथ साथ 7 मई 2021 को N Rangaswamy all India NR Congress ने पुडुचेरी के नए मुख्यमंत्री के तौर पे शपथ ली। अब ताप विद्युत संयंत्रों में बायोमास के प्रयोग पर जो राष्ट्रीय मिशन, इसे थोड़ा सा आप समझ लो। धान और अन्य फसलों की कटाई के बाद जो है अवशेष, तो अवशेष के तौर पे प्राप्त पराली, जिसके पराली का एक बहुत बड़ा मुद्दा बनता है खास करके इधर हरियाणा और पंजाब वाले रीजन में, तो पराली को खेतों में जलाने की बजाय उसे संग्रहित और प्रसंस्कृत करके उसका बायोमास ईंधन के तौर पे ऊर्जा उत्पादन में प्रयोग किया जाएगा। बायोमास ईंधन के तौर पे ध्यान रखना।
एक अनुमान के अनुसार उत्तर पश्चिम भारत में लगभग 30 से 40 मिलियन मीट्रिक टन धान की भूसी, 30 से 40 मिलियन मीट्रिक धान की भूसी जो पैडी स्ट्रा है, तो ये आ, मतलब अप्रयुक्त रह जाती है, इसको जला दिया जाता है। यदि इस अवशेष पराली को कोयला आधारित जो ऊर्जा संयंत्रों में कोयले के साथ मिश्रित करके इसका दहन किया जाए तो इससे जो है प्रतिवर्ष करीब पैंतालीस हजार मिलियन यूनिट विद्युत उत्पादन किया जा सकेगा, पैंतालीस हजार मिलियन यूनिट विद्युत, ठीक है। इसके साथ साथ बात करें तो मई 2021 में केंद्रीय विद्युत मंत्रालय द्वारा कोयला आधारित ताप संयंत्र संयंत्रों में बायोमास के प्रयोग पर एक राष्ट्रीय मिशन स्थापित करने का निर्णय लिया गया है। प्रस्तावित राष्ट्रीय मिशन की जो अवधि न्यूनतम पाँच वर्ष होगी। इस मिशन के उद्देश्य हैं कि तापीय ऊर्जा संयंत्रों से अधिक मात्रा में कार्बन रहित ऊर्जा उत्पादन हेतु बायोमास को फायरिंग जो है तो फायरिंग के वर्तमान में पाँच प्रतिशत के स्तर पर वृद्धि करके उसे उच्च स्तर तक ले जाना है। बायोमास पेलेट जो है इसमें कृषि अवशेषों की आपूर्ति श्रृंखला में बाधाओं को दूर करना है और विद्युत संयंत्रों और इसके परिवहन को बेहतर बनाना है। बायोमास को फायरिंग में जो फायरिंग के संबंध में नियामक मुद्दों पर विचार करना है। इस मिशन के अंतर्गत विद्युत मंत्रालय के सचिव की अध्यक्षता में एक संचालन समिति यानी जो है स्टीयरिंग कमेटी की परिकल्पना की गई है। इसमें से नवीन और नवीनीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय आदि के प्रतिनिधियों सहित जो सभी हित, हित, हितधारक शामिल होंगे। प्रस्तावित प्रस्तावित राष्ट्रीय मिशन में एनटीपीसी जो है लिमिटेड रसद और बुनियादी ढांचा संबंधी सहायता में एक भूमिका भी अदा करेगी। बायोमास को फायरिंग क्या है? देखो, किसी भी बॉयलर के भीतर प्राकृतिक गैस, नेचुरल गैसेस और कोयले जैसे अन्य ईंधनों के साथ बायोमास पदार्थों के सम्मिश्रण और दहन को ही बायोमास को फायरिंग कहा जाता है। अब जो यूएनएफसीसी ने कोयला आधारित ऊर्जा संयंत्रों से कार्बन उत्सर्जन को कम करने के संदर्भ में बायोमास को फायरिंग मतलब बायोमास को फायरिंग को एक कार्बन रहित प्रौद्योगिकी, कार्बन न्यूट्रल टेक्नोलॉजी के तौर पे मान्यता दी है। तो इससे हमें आप देखोगे कि जो ग्रीन हाउसेस है, जो विश्व तापन है, वैश्विक तापन है, तो उसमें भी कमी आएगी और हमारी एनर्जी की भी जो एनर्जी भी बढ़े बढ़ेगी, ठीक है। थोड़ा देखो अब ये अंबोली वैश्विक सॉरी सॉरी जैव विविधता विरासत स्थल घोषित है, ठीक है। ये जैव विविधता बायोडाइवर्सिटी विरासत हेरिटेज स्थल है, ये घोषित है। स्थानीय निकायों के परामर्श और राज्य सरकारें जो जैव विविधता महत्व के क्षेत्रों को जैव विविधता अधिनियम 2000 की धारा सैंतीस के अंतर्गत जैव विविधता विरासत स्थल के तौर पे अधिसूचित करती है, ठीक है।
अब ऐसे पारिस्थितिकी तंत्र होते हैं जिनमें स्थलीय, तटीय, अंतर्देशीय जल, साथ में समृद्ध जैव विविधता वाले घटक, समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र, ये सभी शामिल होते हैं। ऐसे स्थलों को अद्वितीय संवेदनशील पारिस्थितिकी तंत्र माना जाता है। थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 को महाराष्ट्र सरकार ने सिंधुदुर्ग जिले, कहाँ भाई, सिंधुदुर्ग जिले में के पश्चिमी घाट स्थित अंबोली में से एक क्षेत्र को जो है जैव विविधता विरासत बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित करा है। जैव विविधता अधिनियम 2002 के तहत जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया है। अब इसमें से सावंतवाड़ी तहसील सिंधुदुर्ग जिला में अंबोली के निकट Thackeray wild life foundation, Thackeray wild life foundation के नेतृत्व में शोधकर्ताओं के एक दल में मृदु जल जो है फ्रेश वाटर में पाई जाने वाली मछली की एक दुर्लभ प्रजाति सिस्टुरा हिरण्यकेशी, ये फ्रेश वाटर में मछली पाई जाती है, सिस्टुरा हिरण्यकेशी की खोज की है। सिस्टुरा हिरण्य हिरण्यकेशी जो है मृदु जल में पाई जाने वाली सिस्टुरा नामक एक मछली की एक ये बहुत दुर्लभ प्रजाति है। इस मछली का नामकरण अंबोली गांव के निकट बहने वाली हिरण्यकेशी नदी के नाम पर ही किया गया है, तो सिस्टुरा हिरण्यकेशी कह दिया गया है। अंबोली क्षेत्र हिरण्यकेशी नदी के उद्गम स्थल और देवी पार्वती के मंदिर के लिए जाना जाता है। वहीं मृदु जल में पाई जाने वाली जो मछली की इस दुर्लभ प्रजाति के आवास जो हैबिटेट है वो जैव विविधता विरासत स्थल घोषित करने का निर्णय मत्स्य यानी मत्स्य गतिविधियों के परिणाम स्वरूप इन्हें विलुप्त होने से बचाने के लिए किया गया है। महाराष्ट्र में पांचवा जैव विविधता विरासत स्थल है, तो ये भी याद रखना भैया, पांचवा जैव विविधता विरासत स्थल है महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र सरकार ने इससे पहले गढ़चिरौली, कहाँ कहाँ पे गढ़चिरौली, जैसे ग्लोरी ऑफ अल्लापल्ली, पुणे में गणेश खिंड और सिंधुदुर्ग जिले में यही मिरिस्टिका दलदल वनस जो स्पति है, इसके साथ साथ लैंडोर खोरी पार्क जो कि जैव विविधता विरासत में शामिल है। सृजल एक अगला इशू है सृजल नल में नल से पेयजल मिशन। ये क्या है भाई, सृजल नल से पेयजल मिशन। छब्बीस जुलाई 2021 को उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी ने पुरी में सृजल नल से पेयजल मिशन यानी drink from the tap mission को लॉन्च किया है। इसी के साथ पुरी भारत का पहला ऐसा शहर बन गया है जहां लोगों को सीधे नल से 24 घंटे लगातार उच्च गुणवत्ता का पेयजल प्राप्त हो सकेगा। पुरी, ध्यान रखना। भारत में, भारत के किसी भी मेट्रोपॉलिटन शहर में अभी तक ये ऐसी कोई उप-, सुविधा उपलब्ध नहीं है। ऐसी सुविधा केवल विश्व स्तरीय शहरों जैसे कि लंदन, न्यूयॉर्क, सिंगापुर में उपलब्ध है। और यहाँ।
एक यहाँ है, ठीक है। इसके साथ साथ पूरी सार्वजनिक, सॉरी, पूरी सार्वजनिक स्थानों पर उच्च गुणवत्ता युक्त पेयजल, सॉरी, पुरी में जो सार्वजनिक स्थलों पर उच्च गुणवत्ता युक्त पेयजल उपलब्ध कराने वाले नलों की जो स्थापना में प्लास्टिक वाटर बॉटल यानी प्लास्टिक वाटर जो बॉटल का प्रयोग हतोत्साहित किया जाएगा। इसमें से प्रतिवर्ष 400 सॉरी प्रतिवर्ष 400 मीट्रिक टन प्लास्टिक अपशिष्ट के उन्मूलन में सहायता मिलेगी। एक ये रहा है। अगला इशू है हमारा राष्ट्रीय दुर्लभ रोग नीति 2021। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा जुलाई 2017 में दुर्लभ रोगों के उपचार के लिए एक नेशनल पॉलिसी सॉरी यानी national policy for the treatment of rare disease प्रतिपादित की गई थी। हालांकि इस नीति के क्रियान्वयन में विभिन्न चुनौतियों को सामने आने के फलस्वरूप इसकी समीक्षा जो कि नवंबर 2018 में एक विशेषज्ञ समिति के गठन में किया गया। विशेषज्ञ समिति ने रिपोर्ट के आधार पर सॉरी 13 जनवरी 2020 को एक नई राष्ट्रीय दुर्लभ रोग नीति के मसौदे को सार्वजनिक किया गया था। केंद्र सरकार ने विभिन्न हितधारकों और विशेषज्ञों के साथ व्यापक परामर्श के बाद राष्ट्रीय दुर्लभ रोग नीति 2021 को अंतिम रूप दिया है। याद करने योग्य इसमें से तथ्य क्या है, फैक्ट क्या है। 30 मार्च 2021 को केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय राष्ट्रीय दुर्लभ रोग नीति 2021 national policy for the rare disease 2021 स्वीकृत प्रदान करी है। वहीं 2021 में दिल्ली उच्च न्यायालय ने जो केंद्र सरकार को 31 मार्च 2021 तक दुर्लभ बीमारियों के संबंध में राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति को अंतिम तौर मतलब अंतिम रूप देने के लिए अधिसूचित करने का भी निर्देश दिया है। राष्ट्रीय दुर्लभ रोग नीति 2021 के अनुसार दुर्लभ रोगों को तीन समूहों में क्लासीफाई किया गया है। समूह वन एक बार उपचार की आवश्यकता वाले विकार, समूह दो दीर्घकालिक या आजीवन उपचार की आवश्यकता वाले विकार और समूह तीन में ऐसे रोग जिनके निश्चित उपचार यानी डिफेंसिव ट्रीटमेंट उपलब्ध हैं लेकिन उनके उपचार की लागत बहुत ज़्यादा है। केंद्र सरकार के द्वारा समूह फर्स्ट के तहत सूचीबद्ध दुर्लभ रोगों के पीड़ितों को राष्ट्रीय आरोग्य निधि यानी जो राष्ट्रीय आरोग्य निधि है तो इस योजना के अंतर्गत बीस बीस लाख रुपए तक का वित्तीय सहायता दी जाएगी। वहीं इस वित्तीय सहायता का जो लाभ है देश के 40% ऐसी जनसंख्या को प्रदान किया जाएगा जो आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत केवल सरकारी तृतीयक अस्पतालों पे उपचार हेतु वो पात्र है। इस नीति में एक क्राउड फंडिंग का भी आ, मतलब जो क्राउड फंडिंग जो तंत्र है इसकी परिकल्पना है, जिसके तहत दुर्लभ रोगों के उपचार हेतु एक सुदृढ़ यानी IT platform के माध्यम से कारपोरेट क्षेत्र को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। उत्कृष्टता केंद्रों के संकाय यानी जो ये है consortium of the जो है सेंटर्स ऑफ द एक्सीलेंट यानी जो है उत्कृष्टता केंद्रों के संकाय का गठन किया जाएगा। यह रोकथाम उपचार प्रयासों के मध्य समान समन्वय स्थापित करेगा। दुर्लभ रोगों की रोकथाम और उपचार से संबंधित जो विभिन्न गतिविधियों, उत्कृष्ट केंद्रों समन्वय के लिए एम्स दिल्ली नोडल अस्पताल होगा। साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं तो दुर्लभ रोगों के व्यापक प्रबंधन के लिए केंद्र सरकार जो है सरकारी अस्पतालों से चुनिंदा उत्कृष्टता केंद्रों को अधिसूचित करेगा। इन उत्कृष्टता केंद्रों को स्क्रीनिंग हेतु और संरचना विकास परीक्षण उपचार हेतु अधिकतम पाँच करोड़ रुपए तक का एकमुश्त अनुदान प्रदान किया जाएगा। दुर्लभ रोगों में चिकित्सा विज्ञान अनुसंधान विकास जो विकास के लिए राष्ट्रीय consortium, national consortium for research and development development therapist for the rare disease का भी गठन किया जाएगा। इसका संचालन जो है स्वास्थ्य अनुसंधान विभाग के द्वारा किया जाएगा, जिसमें से आई आईसीएमआर भी एक सदस्य होगा। दुर्लभ रोग क्या है भाई? दुर्लभ रोगों का कोई सार्वभौमिक यूनिवर्सल या मानक परिभाषा नहीं है। डब्ल्यू एच ओ जो है दुर्लभ बीमारी को अक्सर जीवन भर के लिए दुर्लभ करने वाली ऐसी बीमारी या फिर विकार के तौर पे परिभाषित करता है जो कि प्रति थाउजेंड जनसंख्या में एक या उससे कम लोगों को प्रभावित करती हो। विभिन्न देशों में दुर्लभ रोगों को परिभाषित करने के लिए भिन्न भिन्न जो है पैमाना इनको प्रयोग किया जाता है। अब जैसे कि अगर हम बात करें तो विभिन्न देशों में दुर्लभ बीमारियों की परिभाषा अलग अलग है। देश क्षेत्र में जैसे प्रति इसमें से दस हज़ार जनसंख्या पर व्यापकता तो अमेरिका में प्रति दस हज़ार पे छः दशमलव चार है, यूरोप में पाँच है, कनाडा में पाँच है, जापान में चार है, दक्षिण कोरिया में चार है, ऑस्ट्रेलिया में एक है, ताइवान में एक है। ये कुछ जो है और ये आईसी बर्मा उप समिति की रिपोर्ट है, ये सोर्सेस है, तो ध्यान रखना। भारत में व्यापकता जो है, व्यापकता के आधार पर दुर्लभ रोगों को परिभाषित करने के लिए कोई ऐसा चाकड़ी नहीं है। भारत में दुर्लभ बीमारियों की कोई निश्चित परिभाषा भी नहीं है। इस समस्या के समाधान के लिए भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान आई अनुसंधान परिषद आईसीएमआर द्वारा अस्पताल आधारित दुर्लभ रोगों के लिए एक राष्ट्रीय registry, national registry for the rare disease के निर्माण की प्रक्रिया प्रारंभ करी गई है। भारत में किसी भी रोग या विकार को दुर्लभ तब कहा जाता है जब वह प्रति 2500 जनसंख्या में से एक या उससे कम लोगों को प्रभावित करता है। अब भारत में अब तक लगभग जो है सात से आठ हज़ार ऐसी बीमारियाँ दर्ज हुई हैं जो वैश्विक स्तर पर दुर्लभ रोगों की संज्ञा दी गई है। इनमें जो प्रमुख हैं जैसे कि Pompe disease, Pompe, cystic fibrosis, haemophilia, ठीक है, थैलीसीमिया, बुलमैन डिजीज, ये सारी डिजीज है। अंतर्राष्ट्रीय दुर्लभ रोग दिवस तो प्रतिवर्ष फरवरी माह के अंतिम दिन अंतर्राष्ट्रीय दुर्लभ रोग दिवस मनाया जाता है। वहीं 28 फरवरी 2021 को चौदहवें अंतर्राष्ट्रीय दुर्लभ रोग दिवस का आयोजन किया गया। अब प्रथम अंतर्राष्ट्रीय दुर्लभ रोग दिवस 29 फरवरी दो हज़ार यानी आठ, दो हज़ार आठ को मनाया गया था। ये आपने देखा। अब यहाँ तक आपने सारी चीज़ों को देख लिया। अगला इंपॉर्टेंट फैक्ट है, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, आज़ादी का अमृत महोत्सव। आज़ादी का अमृत महोत्सव, आज़ादी का अमृत महोत्सव भारत की स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ बनाने के लिए भारत सरकार के द्वारा आयोजित कार्यक्रमों की एक सीरीज है। और अभी आपको बता दूं कि पाँच छः दिन पहले लखनऊ में जो है प्रॉपरली यहाँ पे एक आ, ये कह लीजिए कि अमृत महोत्सव मनाया गया और प्रधानमंत्री जी भी आए थे जब ये लखीमपुर खीरी कांड हुआ था, है ना। तो ये जो है पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाने के लिए भारत सरकार के द्वारा आयोजित कार्यक्रम की एक श्रृंखला है। यह महोत्सव जन भागीदारी की विचारधारा के साथ जन उत्सव के तौर पे मनाया जाएगा। यह कार्यक्रम पूरे देश में राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों सरकारों द्वारा आयोजित किया जाएगा। देश के बाहर भारत की दूतावासों में भी इसका आयोजन होगा। भारत की स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ 15 अगस्त 2022 के पचहत्तर मतलब पचहत्तर सप्ताह पूर्व बाईस सॉरी बारह मार्च 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा साबरमती आश्रम अहमदाबाद गुजरात से आज़ादी का अमृत महोत्सव नामक ये जो पहल है लॉन्च करी गई 12 मार्च 2021, ध्यान रखना। यह पहल 15 अगस्त 2023 तक जारी रहेगी। आज़ादी के अमृत महोत्सव इस पे आयोजित होने वाले कार्यक्रमों के बारे में नीतियों योजनाओं को तैयार करने के लिए केंद्रीय गृह जो मंत्री की अध्यक्षता में एक राष्ट्रीय क्रियान्वयन समिति नेशनल जो इम्प्लीमेंटेशन कमेटी का गठन किया गया है। आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाने के लिए मनाने हेतु सुझाव और नीतिगत दिशा निर्देश देने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में दो सौ उनसठ सदस्यीय दो सौ उनसठ सदस्यीय एक समिति का गठन किया गया है। इसमें से आज़ादी का अमृत महोत्सव को मनाने के लिए केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय सहयोगी की भूमिका में रहेगा। और ध्यान रखना जो है ये भी देख लो, इसमें से गृह मंत्री की अध्यक्षता में, ओके। आज़ादी के अमृत महोत्सव के लिए कुछ उद्देश्य हैं, जैसे कि इसके जरिए आज़ादी से जुड़े जो अनेक नाम जो इतिहास के पन्नों पे दबे हुए हैं, जो कि अनसंग हीरोज हैं, उनको सामने लाया जाएगा। अठारह सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सैंतालीस के मध्य जो चले स्वतंत्रता संग्राम की जो जानकारी देशवासियों और युवा पीढ़ी को देना है। इस कार्यक्रम के माध्यम से विश्व के करीब पचहत्तर वर्षों जो पचहत्तर वर्षों की उपलब्धियों का प्रदर्शन करना होगा और अगले 25 वर्षों के लिए देश के संकल्प की एक ब्लूप्रिंट तैयार करना होगा। ये सभी उद्देश्य हैं। भारत की स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के उत्सव के लिए पांच जो हैं पिलर हैं। एक स्वतंत्रता संग्राम।
दूसरा 75 वर्ष पर विचार, 75 वर्ष पर उपलब्धियां, 75 वर्ष पर कार्य, 75 वर्ष पर संकल्प। ठीक है, युवा प्रधानमंत्री योजना है एक। अब देखो भाई 29 मई 2021 को उच्च शिक्षा विभाग शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा 30 वर्ष से कम आयु के युवा और नवोदित लेखकों को जो है तो प्रशिक्षित करने के लिए युवा प्रधानमंत्री योजना यानी प्राइम मिनिस्टर जो है schemes for the monitoring young authors को लॉन्च किया गया है। युवा यो, युवा योजना के संदर्भ में युवा का जो पूर्ण रूप से young upcoming and versatile author, तो इसको जो युवा अपकमिंग एंड वर्सेटाइल ऑथर्स है, युवा योजना जो है इंडिया मतलब युवा योजना इंडिया पचहत्तर परियोजना आज़ादी का अमृत महोत्सव का ये अंग है, तो इससे भी पूछा जा सकता है। ओके, सघन मिशन इंद्रधनुष, तो इसके बारे में हम अगला लेक्चर जो है उसमें डिस्कस करेंगे। Thank you very much, फिर मिलते हैं।